hello friends i am push point and welcome to fly academy इस video में आपको बताने वारे हम इनफ के बारे हम जी हैं enough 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 मीज इसका हिंदी हो मतलब क्या होता है काफी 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 enough कई वार हम लो सुना enough is enough enough बस हो गया enough तो आपने कई वार enough वर्ड का मतलब enough कई वार आप यूज करते हैं ये मैं आपको आज बताने बाला हूँ देखी गए enough को जो हम use करते हैं वो दो तरीके से करेंगे एक आपका noun और adjective इन दोनों पर आपको थोड़ा focus करना होता है जैसे कि मैं sentence लेता हूँ She hasn't enough money She hasn't enough money He isn't tall enough तो आपने ध्यान से देखा होगा यहाँ पर जो है enough पहले आ रहा है money बाद में आ रहा है ठीक है और यहाँ पर आपना देखा होगा यहाँ पर tall पहले आ रहा है और enough बाद में आ रहा है तो यह चीज़ आपको समझनी है तो बहुत simple सा rule है और वो rule यह है कि अगर कभी भी आप noun को बता रहा है इनफ टाइम इनफ पीपल जैसे I have enough time to learn English मिरे पास काफी समय English को सीखने के लिए I have enough time to learn English मतलब मुझे English सीखने के लिए मिरे पास काफी समय है enough people enough people जैसे हम कोई sentence ले लेते हैं जैसे की there will be enough people बहाँ पर काफी लोग हैं मतलब जितने हमें चाहिए ते उतने लोग हैं enough का मतलब हम काफी मतलब बहुत सारे की use नहीं करते हैं enough का मतलब हम use करते हैं जहां पर जितनी जरुरती जितना काम चल जाएगा उसमें हम enough word का use करते है जैसे कि हाँ पे enough people, enough people मतलब इसका मतलब यह कि हाँ इतने लोग हैं जितने कि हमें requirement ही हमारा काम हो जाएगा, enough का मतलब हैं कि बहुत सारे लोग हैं, तो उसके लिए हम बहुत सारे लिए का अलग word यूज़ करेंगे, enough people, enough time, enough money, जब भी हम noun होगा, तो noun के पहले क्या आएगा आपका enough आएगा, तो अब second thing पे आते हैं, अब आका अगर ads active होता है, क्या होता है, ads active होता है, तो उसके बाद आपका enough आएगा, जैसे कि he isn't tall enough, मतलब कि वो उसके लिए उतना लंबा नहीं है, अभी वो उतना लंबा नहीं है, तो यहाँ पे जब हम किसी subject की जो एक आपका पूस्ता बताता है, इस पेसे बताता है, तो जहाँ पे हम ads active word use करते हैं, ads active use करते हैं, उसके just बाद enough आता है, जैसे he isn't tall enough, मतलब वो उतना लंबा नहीं है, जैसे tall enough, good enough, good, दो good हम किसी की quality बता रहा होते हैं तो good enough, या old enough, जैसे कि मालो, he isn't good enough, मतलब वो उतना isn't tall enough, जैसे suppose करो कि कोई बंदा है, उससे आपने बोला कि यार वो उठा दे ना, वो book उठा दे ना, तो वो सामने वाले बोलेगा, अरे he isn't tall enough, मतलब वो उतना लंबा नहीं है कि वो book उठा दे, जैसे आपने किसी से बोला, कि यार वो वहाँ पे book रखी, please उठा देजेगा तो बगल वाले ने आपसे बोला, he isn't tall enough, मतलब वो इतना लंबा नहीं कि वहाँ से उठा दे, तो प्लीज आप ही जाके ले आओ, तो यहाँ पे इस तरह के sense में हम enough का use करेंगे, तो आपको जब भी adjective होगा, तो adjective के just bad enough आता है, noun होगा तो noun के पहले enough आता है, तो वीडियो क अंतर देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thanks for watching.